मद्यपर्देश की कमलनाथ सरकार की खेल एवं यूवा मंत्री जीतू पटवारी ने MP NEWS से खास बात्रित में खाया है कि वे खिलाडियों को सवारने और उनको बहतर प्लेटफॉर्म देने का काम करेंगे मद्यप्रदेश की कमलनाथ सरकार के खेल एवं युवा कल्यान मामलों के मंत्री और अब उच्छु शिक्षा मंत्री भी हैं इन दौर के नए नवेले वधायक और कॉंग्रेस के कदावर निता श्री जीतु पटवारी जी सीधी बात करते हैं मंत्री जी से और जानने की कोशि आपके मंत्राले समालने के बाद दो बाते हैं कि यह जो कामिन नेशन हुआ है यह एकदम अद्भूत है आप तक्निकी सिक्षा युक परिवार के बेटे को रोजगार दिलाना है तो रोजगार उससे संबंदित है दूसरा स्पोर्ट से कैसा विधा है जो मेरी हभी का विश करें अलने इस प्रदाएं हैं उसमें मध्यपरदेश देश का कैसे नेतरत्रत करें ऊप करते हैं मध्यपरदेश के बच्चों विशुबर में कैसे नाम कमा हैं एक चुनोती है अब आप देखो कि हमारे परिवार का कि जो पालक है वह सोचता है मेरा बेटा इंजिनियर बने इस डाक्टर बने और ऐसी सर्विसिस में जाए जिससे की सरकारी नोक्रियों में जाए या चाहे आईपीएस बने आईएस बने पर वो यह नहीं सोचता है कि मेरा बिटा खेल के माध्यम से अपने जीवन का केरियर चालू करें और उसमें अपना नाम कमाएं यह कमी है इस कमी क अच्छा है उसको भी बुरा नहीं है पर हमारे समाज में जो लोग जिनके पास है कुछ देने के लिए दान वो स्पोर्स के लिए क्यों नहीं दे और उसको आत्म साथ क्यों नहीं करें मैं अलग विधा से यह सोचता हूं कि जो हर मंत्रा लई है मध्यप्रदेश शाशन का कि इस्पोर्स के गेम को गोद ले और उसको उसी के भावसे ज такой कि बच्चे अगर हमारे एक की नाम कमाते हैं महनत करते अंत करते चार्टे आत्म साथ करें और इसको वेसा माने जिसे मंदिर में पूजा करते हैं वैसे खेल के माध्यम से हम अपने बच्चों को पारी तोशित करवाएं तो उसमें अपना योगदान के से दें इस तरह का वातरण बनाना है आप राजनीती के महारती खिलाडी हैं आप राजनीती में भी खेल भावना को देखते हैं हार जीत को तवज्जो नहीं देते युवाओं को क्या खास संदेश देंगे और जिस तरह से हमारे हिंदूस्तानी खेल जो है अब विलुप्त होते जारे हैं पीछे चूट रहे हैं क अन्य किसी प्रकार का मैं समझता हूँ जीवन के उतार चड़ाओं में हो तो यह स्पोर्ट उसकी सीख देता है रात तक हांकी या हमारे इंडियन गेम से हैं जरूरी है कि हम पूरे देश में उनका नाम के हांकी पूरे विश्वर में जाना जाता है पर कई देशों में खेल जाता है कईमें नहीं खेला जाता है एहां के हमारा फरिवार का गेम हमारा अकने आत्मा का government मैं समझता हूँ उसके पालन पोजिशन और उसकी उन्नति के लिए तो मुझे सब कुछ करना चाहिए और महु उसका ध्यान चन जिनका हम मैं समझता हूं की गोरव से पूरी दुनिया नाम लेती है तो यह हमारे लिए गोरव के विश्य हुआ कि मैं यहां से खेल मंत्री बना जहां के ध्यान च सबसे बहुतरी नूच सिक्षा का मद्यपृदेश का केडर केसे बढ़े दुनिया भर में लोग सोचे कि मुझे मेरे बेटे को पड़ाना है तो मद्यपृदेश के भारत देश के मद्यपृदेश में कैसी युनियर्सिटी जहां पर मैं भरती करा सकता हूं हम यहां से आक स से हयास करेंगे सामर्थ से ज्याधा दिमाग और अपने आपको समर्पित करके विश्वाद जताएंगे कि ऐसा संस्थानिया बने जहां कमियां है उनको दूर हो जाहां प्लाइविट सेक्टर में हुमारे सरकारिक्टर जो इन उनुकालित सरकारी उनुकारी में बहुत बार गरबड होती है देखते रहते हैं उनकी बात हो और एक भरोसा कायम हो एसी हम कोशिश करें तो यह थी उच्शिक्शा मंतरी और खेलेवं युवा कल्यांड मंतरी श्रीजीतु पटवारी जो कि हमें बता रहे थे कि मद्यप्रदेश के युवाओं में बहुत सारी संभावनाएं देखते हैं और आने वाले दिनों में मद्यप्रदेश के युवाओं का जो भविश्य वो सुरक्षित होने वाला है चाहे वो खिलाडी बने या पढ़ लिखकर एक बड़ा सफल इनसान के उना बनना चाहे फिलहाल कैमरापरसन अरून यादव के साथ महिंद्र सिंग MP News इन दौर